हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है अपने YouTube channel advance auto electrical में। दोस्तों आज हमारे पास एक J20 का ECM पड़ा है, ठीक है, J10 J20 का ECM पड़ा है। हालांकि ये J20 का ECM है, तो मैं आपको बताता हूँ J20 आपको कैसे मालूम पड़ेगा ये J20 का है या J10 का है, और ये किस वजह से ये लगाए गए हैं, और ये ऐसी क्या काम करती है, ये सिस्टम किस वजह से यूज़ आता है, ये सारा कुछ आपको छोटा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा और कुछ बताने में या कुछ बोलने में कुछ ऊपर नीचे होता है तो एडजस्टमेंट कर लेना दोस्तों। दोस्तों ये हमारे पास एक J20 वाला ECM है, ठीक है। अभी J20 बोल के मेरे को कैसा मालूम पड़ा, देखो इधर मोस्पेड लगे हैं, ठीक है, एक दो तीन। इधर हालांकि हमने निकाला है, इंटरनली शॉर्ट था इस वजह से हमने ये निकाला है। DRV का जो रहता है, DRV को पावर सप्लाई नहीं आ रही थी तो उसकी वायरिंग शॉर्ट हो रही थी, इसके कारण ये ECM पूरा इधर शॉर्ट था, इधर शॉर्ट था, इधर शॉर्ट था, बहुत जगह पे इसमें शॉर्ट था, ठीक है। वो तो चलो बात की बात है। <clears throat> हाँ, अभी बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करता हूँ। देखो दोस्तों, ये जो है J20 का ECM है, आपको J20 पहचानना कैसे है वो मैं आपको बताऊंगा। ये साइड, ठीक है, आपको ये साइड दो मोस्पेड या तीन मोस्पेड आपको देखने को मिलेंगे तो आप समझ जाना ये J20 का ECM है। आपको एक मोस्पेड मिलेगा तो आप समझ जाना ये J10 का ECM है। J10 में एक आएगा, J20 में दो दो आएंगे, तीन आएंगे, ठीक है। और विस्टा क्वार्टर जेट में आपको तीन देखने को मिलेंगे तो वो भी J20 का ECM रहता है। तो J10 का ECM J20 में कन्वर्ट कर सकते हैं, J twenty J ten का ECM J20 में कर सकते हैं, J20 का ECM J10 में आप कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ कुछ component को आपको चेंज करना रहता है, वो आराम से आप कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो सेक्शन रहता है, ये जो सेक्शन रहता है ये पूरा इंजेक्टर सेक्शन रहता है, ठीक है। ये पूरा जितना भी इधर सेक्शन है ये पूरा आपका इंजेक्टर सेक्शन रहता है, हाई साइड लो साइड ये सब आपको इंजेक्टर सेक्शन रहता है, ठीक है। ये इंजेक्टर सेक्शन हो गया। कोई आपको एक इंजेक्टर फायर नहीं कर रही है या आपका कोई इंजेक्टर का ground short to circuit ground का कोई कोड बन रहा है तो आपको इधर आपको देखना पड़ेगा। ये सब इंजेक्टर सेक्शन होता है, ठीक है। ये हो गया इंजेक्टर सेक्शन। और दूसरा, अभी मानो आपकी गाड़ी में कोई फैन ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है, फैन ऑन नहीं हो रहा है या एसी प्रॉपर ऑन नहीं हो रही है, एसी ऑन नहीं हो रही है, और ऐसे कुछ एक्चुलेटर यानी जो 12 वोल्ट से जो काम करते हैं वो आपको काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। 12 वोल्ट से जो काम कर रहे हैं वो आपका काम नहीं कर रहे हैं, तो आप ये सेक्शन में आप देख सकते हैं, ठीक है। आपका फ़ैन हो गया, एसी फ़ैन हो गया, और आपका डीआरवी हो गया, ठीक है, मीटरिंग यूनिट हो गया। कोई कोई गाड़ी में मीटरिंग यूनिट भी आता है, आपका पंप में लगा रहता है, ठीक है। ये सेक्शन आप देख सकते हैं। एक्चुलेटर का जो काम करता है वो इस सेक्शन में काम करता है, ठीक है दोस्तों। एक्चुलेटर यानी कोई भी आपका 12 वोल्ट का जो सेंसर रहता है वो काम करने के लिए, 12 वोल्ट का जो एक्चुलेटर रहता है वो काम करने के लिए आपको ये सिस्टम, ये सेक्शन इसका रहता है। आपको मोस्फेट देखना पड़ेगा, डायोड देखना पड़ेगा, ठीक है, रेजिस्टेंस देखना पड़ेगा, इसके अंदर जितने भी component है वो सब आपको बारीकी से देखना पड़ेगा, ठीक है। और ये सब आपका सही है तो ये ये आईसी में आपको दिक्कत आ सकती है। इसका नंबर है एल, सॉरी दिख नहीं रहा है मेरे को, एल नाइन वन थ्री, ठीक है, एल नाइन वन थ्री इसका number, L one nine, sorry देख के बता देता हूँ क्योंकि थोड़ा दिमाग से निकल गया है, एल नाइन वन थ्री वन, ठीक है, एल नाइन वन थ्री वन इसकी आईसी ये रहती है, ये एक्चुलेटर का काम करती है। और दूसरा तीसरा मान के चलो आपका ईसीएम ऑन ही नहीं हो रहा है, ठीक है, आपका कम्युनिकेशन नहीं हो रही है, ईसीएम ऑन ही नहीं हो रहा है, तो ये सिस्टम जो रहता है ये सब आपका जो रहता है ये आपका ईसीएम को ऑन करने के लिए ये सिस्टम सेक्शन रहता है। इधर पावर एसी रहती है एल नाइन वन टू, ठीक है, इधर पावर एसी रहती है, सिस्टम को ऑन करना, ईसीएम को पूरा सिस्टम को ऑन करना ये काम करती है। इधर आईसी रहती है, ये पूरा वो काम करती है, ठीक है दोस्तों। और ये तो कैपेसिटर है, ठीक है, इधर पांच कैपेसिटर लगे रहते हैं। <clears throat> पावर स्टोर करना और डिस्चार्ज करना, चार्ज करना, डिस्चार्ज करना, चार्ज करना, डिस्चार्ज करना, चार्ज करना, ये इसका काम रहता है। ये जो रहती है ये फ्लैश एसी रहती है, इसके अंदर भी डेटा रहता है, ये फ्लैश एसी रहती है, ठीक है। और इस ईसीएम को आप रीड राइट भी कर सकते हैं, के टैग से रीड राइट भी कर सकते हैं और केस से भी रीड राइट कर सकते हैं, और बहुत सारे टूल आपको देखने को मिल जाएंगे, उससे आप रीड राइट कर सकते हैं। ये जो लोकेशन रहती है, ये लोकेशन से आप इस पॉइंट से आप ईसीएम को रीड राइट कर सकते हैं, ठीक है। जब आप रीड राइट करेंगे उस टाइम पे ये रजिस्टर आपको निकालना रहता है, ये रजिस्टर निकालने के बाद आप इस लोकेशन से आप रीड राइट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और एक इधर एक आईसी आती है, वो ईजीआर का काम करती है, ये ईजीआर का काम करती है और बहुत सारे इसके अंदर रहते हैं। मैं आपको मोटा मोटा बता रहा हूँ, कम्युनिकेशन की आईसी रहती है, सारा कुछ रहता है। ये भी आपका इंजेक्टर सेक्शन रहता है, और आपका बहुत सारे सेंसर में ये कमांड देता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा तो ये ख़राब आज तक हमने कभी देखे नहीं, ये ख़राब होते हैं, ठीक है। और ये इसका पूरा दिमाग है, यानी एमसीयू है। जितना भी ईसीएम रहता है, ईसीएम को किस टाइम पे किस टाइम पे कितने सेकंड में पावर सप्लाई भेजना या रिसीव करना या आउट करना, ये सब ये सिग्नल के थ्रू आईसी को कमांड देता है। आईसी जो भी सेंसर को देना है वो सेंसर को वोल्टेज के थ्रू कमांड देती है, ठीक है। ये ये जो एमसीयू रहता है, एमसीयू के अंदर से आपको सिग्नल बहुत कम निकलता है, वन पॉइंट यानी वोल्टेज कम वोल्टेज में निकलता है। मान के चलो अब एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूँ, इधर से निकला आपका वन वोल्ट, ठीक है, वन वोल्ट इधर से निकला, इस आईसी में रिसीव किया, इस आईसी से आपको पाँच वोल्ट निकाला, ठीक है। ये एमसीयू आपको कभी भी बारह वोल्ट पाँच वोल्ट नहीं निकालेगा, तो ये इधर से कमांड देगा आपको, बारीक सा सिग्नल के थ्रू आपको कमांड देगा, जो उसके रिलेटेड जो आईसी आती है वो वो काम करती है। यानी ये समझता है सिस्टम को, जितना इसके अंदर सेंसर लगे हैं वो सब एक्टिव हैं, सारा कुछ सही है, तब मैं फायरिंग करवाना, ये सब ये दिमाग है, ठीक है। अभी अपने दिमाग में जो भी काम करता है वही तरीके से हम काम करते हैं। हाथ उठाना है तो हाथ उठाएंगे, पैर उठाना है तो पैर उठाएंगे, ज़बान से कुछ बोलना है तो वो सब अपना दिमाग काम करता है, तो यही इसका दिमाग है, ठीक है। और इधर एक आठ पिन वाली एक आईसी रहती है, चार और चार, आठ पिन वाली एक छोटी सी आईसी रहती है, आईसी वाली एक छोटी सी आईसी रहती है, वो रहती है प्रोग्रामिंग आईसी, ठीक है। नाइन फाइव थ्री टू ज़ीरो की समथिंग, nine five three two zero की एक इप्रोम आईसी रहती है, उसके अंदर डाटा रहता है, ठीक है। अभी मान के चलो आपके पास सेम ईसीएम आपके पास है, ये मान के चलो आपका ईसीएम ख़राब हो चुका, ऑन नहीं हो रहा है, आपके पास के टैग भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, पार्ट नंबर सेम है, सेम गाड़ी का है, तो आप डायरेक्ट जो इधर चिप जो रहती है वो चिप निकाल के दूसरे ईसीएम में डालेंगे तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, कोई प्रोग्रामिंग करने की ज़रूरत नहीं रहती है, क्योंकि इसके अंदर पूरा डेटा रहता है, ठीक है दोस्तों। और ईसीएम को ऑन उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको छोटी सी नॉलेज आपको कैसी लगी कमेंट्स करके बताइए, और आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और ये सब आपके वोल्टेजेस के रहते हैं, वो हम अगले वीडियो में आपको हो सके तो बताएंगे। ईसीएम को कैसे, कौन सी कौन सी जगह पे आपको पावर सप्लाई टेस्टिंग करना है, हाई वोल्टेज क्या रहता है, लो वोल्टेज क्या रहता है, ईसीएम आपके पास आ गया तो किन किन पॉइंट पे आपको वोल्टेज टेस्टिंग करना है, तब आपको पता लगेगा हाँ मेरा ECM okay, ECM on हो रहा है, ठीक है। ये सब बहुत सारे छोटे छोटे कॉमन फॉल्ट रहते हैं और कॉमन छोटी छोटे चीज़ें रहते हैं, इस जगह पे कितना वोल्टेज आना चाहिए, इस जगह पे कितना वोल्टेज आना चाहिए, और जितने भी इसके अंदर छोटे छोटे जो कॉमन, मेरे पास जब भी ईसीएम आता है तो ईसीएम का जो मैं पॉजिटिव नेगेटिव दे के कुछ पॉइंटें रहते हैं, उस पॉइंट में मैं टेस्टिंग कर लेता हूँ, ईसीएम ऑन हो रहा है नहीं हो रहा है। जिस जिस जगह मुझे को, मेरे को पॉजिटिव रहना चाहिए उस जगह पे मेरे को पॉजिटिव मिल गया और नेगेटिव मिल गया तो मैं समझ जाऊंगा ईसीएम मेरा ओके है, यानी ऑन हो रहा है, ठीक है। ये हिसाब से हम टेस्टिंग करते हैं और वोल्टेज के हिसाब से हम टेस्टिंग करते हैं।
ठीक है दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.